नमस्कार, पत्रिका डॉट कॉम के लिए मैं हूं मनोज शर्मा। आज हमारे साथ हैं मनोज तिवारी, जो दिल्ली भाजपा के अध्यक्ष हैं। राजनीतिक गलियारों में ये चर्चा आम है कि अगर भाजपा आगामी चुनावों में जीतती है तो ये दिल्ली के यानी कि देश की राजधानी के अगले मुख्यमंत्री भी हो सकते हैं। मनोज तिवारी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है पत्रिका डॉट कॉम में। आपसे सबसे पहला सवाल, पूर्वांचली समुदाय में आप खासे लोकप्रिय हैं और वो लोग आपको अपना हीरो भी मानते हैं। दिल्ली में इस समुदाय के लोगों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। बताया जाता है कि 27 से ज़्यादा सीटों पर वो निर्णायक भूमिका में है, जो कि ऐसी सीटें हैं जिसमें उन्हीं के वोट ये डिसाइड करेंगे कि कौन सा उम्मीदवार जीत रहा है, कौन सा हार रहा है। तो इस समुदाय के लोगों को लुभाने के लिए आम आदमी पार्टी और कांग्रेस भी इस उसी समुदाय से उम्मीदवारों को उतार रहे हैं चुनाव में। इस समुदाय को अपने साथ जोड़े रखने के लिए आपकी रणनीति क्या है?
देखिए, पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली का नेतृत्व एक पूर्वांचली समाज के व्यक्ति को दिया है। कांग्रेस कभी भी पूर्वांचल के लोगों को पार्टी का नेतृत्व नहीं दिया दिल्ली में। कभी भी आम आदमी पार्टी ने, अब आम आदमी पार्टी तो पाँच साल से थी, तो हम तब मानते जब arvind kejriwal को हटा के और वो गोपाल राय जी को बना देते, तो ना, वो तो arvind kejriwal हैं, कोई ताकेगा भी तो लात मारते हैं। तो first time in Delhi political history BJP ने पूर्वांचल के लोगों को सम्मान दिया है, नेतृत्व देके। तो जितने लोग हैं उन्होंने सोच लिया है कि हम बीजेपी को सपोर्ट करेंगे। ऊपर से हमने एक बहुत बड़ा काम किया कि हमने अनऑथराइज कॉलोनी को मालिकाना हक दे दिया 40 लाख से ज़्यादा लोगों को। अब आप सोचिए, जिस शहर में पूरा 70 लाख के वोट पर पूरा फैसला होता, उसमें 40 लाख लोगों को फ़ायदा दे दिया, तो वो लोग एहसान फरामोश नहीं हैं। उन लोगों को पता है कि मोदी ने हमारी दुनिया बदल दी है, अब हम दिल्ली को मोदी के नियंत्रण में दे देंगे, भाजपा के नियंत्रण में दे देंगे।
लेकिन केजरीवाल तो ये प्रचार कर रहे हैं कि ये जो 40 लाख लोगों को मालिकाना हक मिला है, इसमें उनकी बहुत बड़ी भूमिका है।
ना, ये तो शुरू में बोले थे कि हमरे ही दबाव में हो रहा है। अब तो बोलते बीच में फिर जब उन्होंने धोखा दिवस मनाया कि बीजेपी धोखा दे रही है।
बिल्कुल।
क्या धोखा दे रही है? पहले बोले कि ये बीजेपी ये बिल लाने ही वाली नहीं है लोकसभा में, केवल धोखा दे रही है। तब तक बिल आ गया लोकसभा में, लोकसभा से पास हो गया, बहस हुई उस पर।
तब वो बोलते हैं कि ये बिल राज्यसभा में पास नहीं होगा, फिर राज्यसभा में पास हो गया। असल में उनके मन में था कि अरे यार हम तो करना नहीं चाहते थे, ये कर कैसे दिए मोदी जी। इसके लिए कई अधिकारी केंद्र से लगाए गए और सब तो सब, जब ये पूरा बिल पास हो गया, नोटिफिकेशन निकल गया, तब कहते हैं भाई आप ये बताओ कि क्या ये नियमितीकरण है। आप हरदीप पुरी जी को बोले कि आप ये बता दो कि ये नियमितीकरण है। तब जाकर के फिर लोगों को ये पता चला, बताना पड़ा हमको कि नियमितीकरण सुझाव नहीं, निदान नहीं था, नियमितीकरण समस्या थी मालिकाना हक में। नियमितीकरण का मतलब था कि वहां पहले पार्क बनाओ, तो जब जमीन में नहीं नहीं है तो पार्क कैसे बनेगा, और जब जमीन ही नहीं है तो लेआउट प्लान कैसे तैयार होगा। तो यही तो बदलने के लिए हम नियम बदले, कानून बदले, क्योंकि जो मुख्य काम करना है, जिसका घर टूटने वाला था उसको अब 15-20 लाख का लोन मिलेगा अपने घर पे, और वो शान से अपने आने वाली पीढ़ियों को कह सकता है कि मेरा दिल्ली में मकान है, उसमें रहने वाली हमारी भविष्य की संतान है।
तो जो 40 लाख इस तरह के लोग हैं जिनको
उसमें उसमें मैक्सिमम लोग पूर्वांचल के हैं।
उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और राजस्थान, इस समुदाय के लोगों में कुछ लोगों से बात हुई तो उनको ये उन्होंने बात की कि टिकट का जो बंटवारा हुआ दिल्ली में, उसमें कुछ उनके साथ उपेक्षा हुई, उनकी उनकी अनदेखी की गई। क्या ये सच है?
तो आप जरा सा आम आदमी पार्टी से पूछिए कि उन्होंने कितने राजस्थान के लोगों को टिकट दिया, एक भी नहीं दिया है। लेकिन आप मेरी पार्टी में हम लोगों ने दो ऐसे लोगों को टिकट दिया है जो राजस्थान से आते हैं। हमारे दो कैंडिडेट हैं जो एससी समाज से हैं, but they belongs to Rajasthan, हमने उनको जगह दिया है। हमने दो उत्तरांचल के लोगों को सीट दी है। बीज बीजेपी ने दो सीट दिया उत्तरांचल को, मोहन सिंह बिष्ट और रवि नेगी। और जरा आम आदमी पार्टी को पूछिए, एक भी नहीं दिया है, एक भी नहीं मिला।
हाँ, आम आदमी से नहीं मिला उनको।
उत्तरांचल के लोग यहाँ 12-13 परसेंट हो गए हैं, 15 परसेंट भी हो सकते हैं, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं।
उन लोगों को आम आदमी पार्टी ने एक भी सीट नहीं दिया, बीजेपी ने दो सीट दिया। तो हम हमारे जाट समाज के, गुजर समाज, वैश्य समाज से, पूर्वांचली समाज से सबको हमने टिकट दिया है। यादव समाज से हमने कम्युनिटी का बहुत ध्यान रखा है, लेकिन अभी और भी ध्यान रखना है।
तो आप उसी नीति पर चल रहे हैं, सबका साथ सबका विकास।
जी, सबका साथ सबका विकास हमारा मंत्र है, हमारा खाली वो लिखने वाला नहीं है, वो हमारे रोम रोम में बसा हुआ है।
जो शाहीन बाग में हो रहा है, नागरिकता संशोधन कानून का जो विरोध हो रहा है, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, शाहीन बाग ने कांग्रेस को तो एक्सपोज कर ही दिया था, और कांग्रेस के बारे में तो लोगों को पता चल गया था, पता चल चुका है कि कांग्रेस भारत में चुनाव लड़ने के पहले पाकिस्तान में प्लान बनाने के लिए मणिशंकर अय्यर को भेजती है। ये तो समय समय पे निश्चित हो चुका है कि कांग्रेस की नीति, यहाँ rahul gandhi जो बयान देते हैं थोड़ी देर बाद वही Imran Khan देते हैं, सेम लाइन पे। लेकिन इस बार जो आम आदमी पार्टी एक्सपोज हुई है ना, वो बहुत शॉकिंग है। मैं आपको दिखाऊंगा, कहेंगे तो मैं दिखा दूंगा कि आम आदमी पार्टी के डिप्टी सीएम बोलते हैं हम शाहीन बाग के साथ खड़े हैं, और शाहीन बाग में लोग कह रहे हैं कि हिंदुओं की कब्र खुदेगी। मनीष सिसोदिया कहते हैं हम शाहीन बाग के साथ खड़े हैं। शाहीन बाग में लोग कहते हैं कि नरेंद्र मोदी और अमित शाह तुम्हारे खून से हम होली खेलेंगे, और मनीष सिसोदिया कहते हैं हम शाहीन बाग के साथ खड़े हैं। शाहीन बाग के लोग कहते हैं कि हमको चाहिए जिन्ना वाली आजादी। जिन्ना वाली आजादी समझ गए ना भैया? जिन्ना ने भारत का बंटवारा करा दिया, और जिन्ना वाली आजादी का नारा लग रहा है शाहीन बाग में, और मनीष सिसोदिया कहते हैं हम शाहीन बाग के साथ खड़े हैं। arvind kejriwal से सवाल पूछा गया तो जवाब नहीं दे रहे हैं। इनका जो स्वरूप अब देख के मिला है ना, ये दिल्ली को थोड़ा सा पहले समझ जाना चाहिए था। जब जेएनयू में नारा लगा था भारत की बर्बादी तक जंग रहेगी जारी, भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह, हिंदुस्तान मुर्दाबाद, इंडियन आर्मी मुर्दाबाद। तब जो arvind kejriwal और rahul gandhi गए थे सपोर्ट करने, तभी इस देश को समझ में आ जाना चाहिए था कि भैया ये तो देश के शत्रु हैं। अब आज इन्होंने शाहीन बाग, शाहीन बाग 40 दिन से हमारे दिल्ली को बंधक बना रखा है सड़कों पे। प्रोटेस्ट करना है, जाओ जी, जंतर मंतर बना हुआ है, जहां मन करे वहां करो, तुमको जनता ने नकार दिया, जितनी खुन्नस निकालनी है निकालो, लेकिन आप सड़क कैसे ब्लॉक करते हैं भाई? और देखिए ये मोदी का जमाना है, सड़क पे प्रोटेस्ट खुलवाने में हमें 2 मिनट लगता है, लेकिन वो महिलाओं को आगे कर दिए हैं।
इसमें केजरीवाल जी की भूमिका जैसे आपने बताई कि उप मुख्यमंत्री तो ये कह रहे हैं कि हम इनके साथ हैं, लेकिन केजरीवाल अभी तक वहाँ पर नहीं गए हैं और वो क्या वो कुछ मुद्दों से अब बचने की कोशिश करने लगे हैं और खुद को राष्ट्रीय मुद्दों की बजाय स्थानीय मुद्दों पर ज़्यादा फोकस करने की कोशिश कर रहे हैं? क्योंकि पहले वो हर बात में मोदी मोदी नाम लिया करते थे कि उनको टारगेट किया करते थे कि मोदी सरकार ने ये नहीं किया वो नहीं किया, लेकिन आजकल वो सिर्फ बिजली, पानी और इन्हीं चीज़ों पर बातें कर रहे हैं।
देखिए, ऐसे में कई एग्जाम्पल बता सकता हूं जिसमें आपको स्पष्ट हो जाएगा कि आम आदमी पार्टी हिंदुओं के साथ भेदभाव करती है और मुस्लिम को, मुस्लिम समाज के, के लिए वो ऐसे ऐसे मुद्दों पे खड़ी हो जाती है जहां मुस्लिम समाज का ही नुकसान होने वाला है, लेकिन वोट के लिए उनको भ्रमित कर देंगे। अब यह स्पष्ट हो गया है कि आम आदमी पार्टी ये चालाकियां खेल रही है। कांग्रेस ने ये सब करवाया शाहीन बाग का और सब नफरत का और आगजनी, भीड़, हिंसा, तो थोड़ा सा ट्वीट कर दिए, देखो पुलिस आग लगा रही है। वो तो अच्छा हुआ मीडिया वालों ने सब पकड़ लिया, तो धीरे से पतली गली से बैठ जाएंगे चादर ओढ़ के। अभी कोशिश कर रहे हैं कि हम शाहीन, शाहीन बाग पे जो इंटरव्यू हुआ है उसको सुनने की आवश्यकता है। एंकर ने पूछा आप इतना तो बता दो आप खड़े किसके साथ हैं? बोले हम शाहीन बाग के साथ खड़े हैं। तो शाहीन बाग के साथ खड़े हैं कहते ही शाहीन बाग के सारे नारों के साथ आप खड़े हो गए। और अब उनको डर लग रहा है कि तो ओ अब तो हिंदू समाज को पता चल गया कि मेरी सच्चाई क्या है, तो फिर arvind kejriwal चुप्पी साध रहे हैं। पानी फ्री, बिजली फ्री, अरे कितना दिन फ्री हुए? Sorry my for my language. आपको चुनाव में दो महीना के लिए फ्री और ऊपर से बिल भी आ जाता है। तो कुल मिला के शाहीन बाग पे जो इन्होंने कहा कि हम वहाँ शाहीन बाग को सपोर्ट करते हैं, दिल्ली के लोग हिल चुके हैं कि बाप रे बाप, ये हिंदुओं की कब्र खोदने के हिमायती हैं, ये देश को जिन्ना वाली आज़ादी देने के हिमायती हैं, ये नरेंद्र मोदी अमित शाह जी को जान से मारने के हिमायती हैं। दिल्ली फैसला करेगी आठ फरवरी को कैसा दिल्ली चाहती है।
तो जो इन चुनावों में आपकी रणनीति है वो राष्ट्रीय मुद्दों को ही सामने लाने की है या जो दिल्ली के लोग हैं उनकी मूलभूत ज़रूरतों के बारे में भी आप बात करेंगे इसमें?
हम तो ज़रूरतों पे ही हैं। शाहीन बाग का धरना हटना ज़रूरत है ना साहब। पंद्रह मिनट का रास्ता ढाई ढाई तीन तीन घंटे में लोग पूरा कर रहे हैं। बच्चों की परीक्षा है, कितना डिस्टर्बेंस हो रहा है। वहाँ के जो दुकान लगाते तो उनकी दुकानें बंद होने लगी हैं। वहाँ जाकर के देखिए तो वहाँ जो लोग बैठे हैं ना, वो शाहीन बाग के सब नहीं हैं, वो बाहर बाहर से ला करके पैसा दे दे करके रखा जा रहा है। तो हम तो लोकल मुद्दों पे ही हैं भैया। सड़क पे हिंसा मत फैलाओ, सड़क ब्लॉक मत करो प्रोटेस्ट के चक्कर में। और हम चाहते हैं कि घर घर नल से जल शुद्ध पानी मिले। हम चाहते हैं सबके घर के अंदर टॉयलेट हो, झुग्गी को भी एक मकान मिले जिसमें गैस कनेक्शन, पानी कनेक्शन, टॉयलेट हो। हम चाहते हैं दिल्ली के अस्पताल अच्छे बने। हम चाहते हैं दिल्ली में नए स्कूल बने, नए कॉलेज बने जो उन्होंने पाँच साल में एक भी नहीं बनाया। हम चाहते हैं हर आठ मिनट बाद बस स्टैंड पे एक चमचमाती हुई इलेक्ट्रिक बस आए, पोल्यूशन कम किया जाए, हम ये चाहते हैं। यमुना जी को साफ किया जाए, हम ये चाहते हैं। और हम ये चाहते हैं, वो शाहीन बाग चाहते हैं। अंतर स्पष्ट है, किसको कष्ट है।
दिल्ली विधानसभा चुनाव में मनोज तिवारी वर्सेस arvind kejriwal क्यों नहीं? मैं चेहरे की बात कर रहा हूँ, पार्टी के चेहरे की।
तो वही है, तो वही तो हो रहा है। मैं प्रदेश का अध्यक्ष हूँ, अब वो अपनी पार्टी की तरफ से मुख्यमंत्री हैं।
नहीं, राजनीतिक गलियारों में ये बात चल रही है कि अगर भाजपा जीतती है तो मनोज तिवारी ही मुख्यमंत्री होंगे, लेकिन ये घोषित रूप से क्यों नहीं सामने आई बात पार्टी की तरफ से?
अभी तो मैं प्रदेश अध्यक्ष हूँ, अपनी पार्टी का लीडर हूँ, मैं बीजेपी का चीफ हूँ दिल्ली का।
तो आप ये कहना चाहते हैं कि घोषित अघोषित रूप से आप ही ये सामने हैं?
नहीं, मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित नहीं किया है, लेकिन लड़ाई तो मनोज तिवारी arvind kejriwal के बीच ही है।
और कांग्रेस की क्या भूमिका देखते हैं इसमें? आ, मुख्य मुकाबला कांग्रेस और बीजेपी के बीच में है या आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच में? क्योंकि पिछले चुनावों में कांग्रेस दूसरे नंबर पर आ गई थी वोट प्रतिशत के मामले में।
देखिए, कांग्रेस बेहतर तो हुई है और आम आदमी पार्टी थर्ड पे ही है, लेकिन लूटा हुआ माल इस समय आम आदमी पार्टी के पास ज़्यादा है, तो थोड़ा सा एड वैड ज़्यादा दिखेगा उनका। सच्चाई ये है कि बीजेपी 22 साल बाद दिल्ली में सरकार में आने जा रही है, क्योंकि लोगों का एक ही भाव है, बहुत हो गया नुकसान दिल्ली का, आइए बीजेपी के साथ करते हैं समाधान। उनको पता है, और वो समाधान है कमल निशान। कमल हमारा फेस है।
आम आदमी पार्टी के नेता जैसे गोपाल राय, मनीष सिसोदिया, वो ये दावा करते रहे हैं कि उनके इंटरनल सर्वे में उनकी पार्टी को फिर से बहुमत मिल रहा है और पिछली बार जैसा ही बहुमत मिल रहा है। क्या आपकी पार्टी ने भी कोई इंटरनल सर्वे कराया है जिसमें कोई इस तरह के रिजल्ट सामने आ रहे हैं?
चार चार सर्वे हुआ है और चारों सर्वे का निचोड़ है कि हम 45 सीट, 45 प्लस सीट लेकर के दिल्ली में सरकार बनाने जा रहे हैं।
अब ये इस, इतने तरह के सर्वे सामने आ गए हैं तो बेचारी जनता किस पर भरोसा करे?
जनता अपने वोट पे भरोसा करे। जनता को क्या सोचना है? जनता को तो ये पता है ना कि साढ़े चार साल तक arvind kejriwal कहते रहे कि मोदी जी और एलजी काम ही नहीं करने दे रहे हैं। जनता को याद है। और चुनाव में कह रहे हैं अच्छे बीते पाँच साल। तो भैया दोनों बात तो हो नहीं सकती कि आपको काम भी नहीं करने दिया गया और अच्छे भी बीत गए। इसका मतलब आप इसी माहौल को अच्छा कहते हो जिस ब्लेम गेम से दिल्ली आज ही जा चुकी है। आप एमसीडी का फंड नहीं दोगे, आप केंद्र सरकार की आयुष्मान योजना नहीं लागू करोगे, पाँच लाख रुपए का फ्री इलाज रोक दोगे मोदी के द्वारा दिया हुआ, बेघर को घर देने वाला प्रधानमंत्री आवास योजना रोक दोगे, तो दिल्ली आपका रास्ता रोक देगी। दिल्ली की जनता बड़ी समझदार है साहब।
दिल्ली की जनता के लिए आम आदमी पार्टी ने कई फ्री गुडीज़ लेके आए वो लोग। उन्होंने कहा कि हम बिजली के बिल माफ़ कर देंगे, पानी के बिल माफ़ कर देंगे। उनका दावा है कि हॉस्पिटल्स की जो सिचुएशन है वो काफ़ी अच्छी हो गई है, स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में शिक्षा का स्तर बढ़ गया है। क्या आपकी पार्टी ये मानती है कि ऐसा दिल्ली में हुआ है?
दिल्ली में पाँच साल काम करने वाली आम आदमी पार्टी की सरकार ने चुनावी लालच देने की कोशिश की है। देखिए, आजकल एक बहुत बड़ा एक वीडियो खूब वायरल हो रहा है, मतलब फोटो है। फोटो में क्या है, एक फोटो है कि एक बकरी है और उसको हाथ में घास लेके arvind kejriwal जी दिखा रहे हैं और पीछे हाथ है जिसमें छुरा रखा हुआ है। आप समझ गए ना, इसके आगे मुझे कुछ नहीं कहना है। देखिए, हमारे गांव में कहावत होती है कि बहेलिया आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, लेकिन भूल से उसमें फंसना नहीं। तो दिल्ली को पता चल चुका है कि अब अपनी पराजय को और अपनी राजनीतिक अंतिम चरण में arvind kejriwal कुछ भी कहने को तैयार हैं। अब देखें, आपने बताया ना, 200 यूनिट फ्री कर दिया और 200 यूनिट के अंदर का बिल आ रहा है। उन्होंने 3 महीना के लिए बस फ्री कर दिया। मैं इस भैया दूज पे बहनों का भाई हूं। अरे कैसा भाई है तू? भैया दूज तो 2015 में भी आया था, 16 में भी आया था, 17 में भी आया, 18 में भी आया, तुम उन्नीसे वाले में क्यों भाई बन रहे हो? क्योंकि अरविंद भाई, arvind kejriwal जी, तुम चुनावी भाई हो और दिल्ली को सदा सदा के लिए एक सच्चे भाई की जरूरत है जो बहनों की रक्षा कर सके, न कि बहनों के निर्भया जैसे बहनों के गुनहगारों को 2.5 साल फांसी टलवा दे। ऐसा भाई नहीं चाहिए दिल्ली को।
केजरीवाल जी का कहना है कि उन्होंने जो ये शुरुआत की है ये एक अच्छी शुरुआत है, तो अगर कोई देर से ही शुरुआत करता है तो क्या हम उसे गलत मानेंगे?
अरे भाई, देर मतलब क्या होता है? 1 साल में शुरू कर दो, 2 साल में शुरू कर दो, अगर बहुत तैयारी लगी। एकदम लास्ट जब 2 महीना बचा है तब शुरू करोगे। अरे तो बड़ा कमाल का चीज है भाई।
अच्छा, अ, कांग्रेस ने भी और भा-, अ, भाजपा ने भी arvind kejriwal के खिलाफ कोई मजबूत कैंडिडेट क्यों नहीं खड़ा किया? क्योंकि उनकी नीतियों का विरोध तो दोनों ही पार्टियां जोर शोर से कर रही हैं, तो उनके खिलाफ कमजोर कैंडिडेट खड़ा करके क्या उनको एक तरह से आसान पैसेज नहीं दे दिया जीतने के लिए?
देखिए, इस मानसिकता को हमें थोड़ा सा बदलना चाहिए कि हम एक युवा मोर्चा के पार्टी के अध्यक्ष को कमजोर समझें। बीजेपी दिल्ली प्रदेश का युवा मोर्चा का अध्यक्ष उनके सामने लड़ रहा है, वो एक ओबीसी समाज का एक लड़का है, वो पूर्वांचल के एक परिवार का संतान है और उसको अपने बच्चों की झूठी कसम नहीं खाया है कभी, वो कभी भी अपनी बात कह के मुकरा नहीं है। युवा मोर्चा के अध्यक्ष के रूप में वो उसको जो भी काम दिया गया दिल्ली में वो करके जनता से जुड़ के किया है। वो इसी नई दिल्ली का रहने वाला है।
तो ऐसी स्थिति में सुनील यादव से, सुनील यादव को कम समझना ये arvind kejriwal के जीवन की बड़ी मूर्खता होगी, क्योंकि सुनील यादव को 60% सरकारी कर्मचारियों का साथ है। उस सीट पे 60% सरकारी कर्मचारी हैं जो गिन गिन रहे हैं कि अब 8 फरवरी आए और आपने जो हमारे वरिष्ठ चीफ सेक्रेटरी जो अंशु प्रकाश को लात जूतों से मारा था, 8 तारीख को उस लात लात जूतों की प्रतिगूंज सुनाई देगी arvind kejriwal आपको।
चलिए, अगर भाजपा की सरकार बनती है तो वो सबसे बड़ा बदलाव क्या होगा इस सरकार से जो आप करना चाहेंगे?
सबसे बड़ा बदलाव तो ये हो जाएगा कि सिर्फ सच होगा, जो वादा होगा वो पूरा होगा, अराजकता नहीं होगी। अगर कोई हमारे खिलाफ कोई इशू उठाता है तो हम उसको नौकरी से सस्पेंड नहीं करेंगे, जैसा इन्होंने गेस्ट कर्मचारियों को, गेस्ट टीचर्स को किया है। बदलाव ये आएगा कि शाहीन बाग जैसी घटनाओं को दम देने वाला समाप्त हो जाएगा। बदलाव ये आएगा कि लोग सड़कों पे प्रोटेस्ट के नाम पे बम लेकर के जो आ जा रहे हैं उनकी घिघी बन जाएगी, उनको हिम्मत देने वाला कोई नहीं रहेगा। बदलाव ये होगा कि दिल्ली के घरों में नल से जल, शुद्ध जल आने लगेगा। बदलाव ये होगा कि दिल्ली की हवा भी बदल जाएगी।
दिल्ली की हवा बदलेगी, आप सबको साथ लेकर चलेंगे, लेकिन ऐसे माहौल में 21 साल पुराना आपका जो दोस्त है शिरोमणि अकाली दल, वो आपसे अलग क्यों हो गया?
मैं आपको बताऊं कि अकाली दल सिर्फ दिल्ली में चुनाव नहीं लड़ने का निर्णय लिया है, हमारा गठबंधन नहीं टूटा है। और हमारे पास नीतीश कुमार जी और रामविलास पासवान जी आ गए गठबंधन में।
नहीं, तो इसकी वजह नागरिकता संशोधन कानून है या इसकी वजह टिकटों का बंटवारा है?
अगर नागरिकता संशोधन कानून पे इतना अगर गुस्सा है अकाली दल को, तो केंद्र सरकार से हट जाएं, हट के दिखाएं। जब हटेंगे तब ना हम मानेंगे भाई।
नहीं, पर वो इतनी पुरानी दोस्ती थी दिल्ली की, तो वो अचानक एक झटके में उन्होंने, चाहे वो अलग नहीं हुए गठबंधन से, पर वो दिल्ली चुनाव में आपके साथ मिलकर नहीं लड़ रहे हैं चुनाव।
वो हमारे साथ हैं।
तो क्या उनके नेता आपके लिए चुनाव प्रचार भी करेंगे?
अब वो हमें नहीं पता है कि वो प्रचार करेंगे, चुनाव नहीं लड़ रहे हैं तो कुछ उनकी अपनी मजबूरी होगी। अरे अकाली दल caa के किस बात से परेशान है? अकाली दल को ये तो पता है ना कि जो सिखों के ऊपर भी प्रताड़ना हुई उन्हीं को नागरिकता दिया गया है। आप समझिए कि उनका मत विभेद किसी अन्य विषय पे है।
अकाली दल जिस दिन अलग होगा तब माना जाएगा जब वो केंद्र सरकार से हट जाए। इसलिए कोई इसमें अपना साइड में फ़ायदा लेने की आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ना करे।
इसके अलावा कुछ ऐसा है जो देश की जनता से, दिल्ली की जनता से आप वादा करना चाहेंगे कि अगर आपकी सरकार आती है तो ये सबसे बड़ा बदलाव ज़मीनी स्तर पर उन्हें देखने को मिलेगा?
देखिए, सबसे बड़ा बदलाव जो होगा ना,
मतलब आप भी कुछ फ्री में देंगे जनता को दिल्ली की या नहीं देंगे?
हम तो पहले से फ्री देते हैं, हमारा तो, हमारा अभी का फ्री देख लीजिए तो arvind kejriwal को शर्म आ जाएगी। हम तो पाँच लाख रुपए का फ्री इलाज देते हैं, दिल्ली में रोक दिया है। तो बहनों को तीन महीना बस फ्री कर दिया और नौ सौ रुपये का फ़ायदा हुआ और पाँच लाख रुपया छीन लिया। हमने तो तीस परसेंट बिजली कम करने को कहा था, इन्होंने तो पूरा पाँच साल में चौबीस सौ रुपया बिजली माफ, बिजली का भार माफ़ किया। तीन महीना में दो सौ यूनिट का मान लीजिए जिसका जीरो आया भी होगा, वैसे तो पचास में तो कितना दिखा दिया आपको कि बिल भी आ रहा है, तो आपने तीन महीना में मान लीजिए चौबीस सौ रुपये का फ़ायदा भी कराया, तो हम तो पच्चीस हज़ार रुपया फ़ायदा कराने वाले थे।
दिल्ली में एक आम लोगों के बीच में एक चर्चा चल रही है कि सरकार किसी की भी आए, आम आदमी पार्टी की आए, भाजपा की आए या कांग्रेस की आए, मार्च के बाद दिल्ली में बिजली की कीमतों में भारी बढ़ोतरी होने वाली है, क्या इसमें कुछ तथ्य है?
अभी तथ्य तो arvind kejriwal के पास ही होगा, <laughs> हम लोगों के पास नहीं है। हम पूरे देश में बिजली की कीमत को नियंत्रित करके रखे हैं। आप देखिए, बिजली के ऊपर जो बिजली कंपनियों को कोई नुकसान घाटा हुआ है क्या? यही arvind kejriwal जी चुनाव लड़ने के पहले कहते थे शीला दीक्षित जी ने 600 करोड़ रुपया दे दिया बिजली कंपनियों को, और वही arvind kejriwal 2500 करोड़ बिजली कंपनियों को दे चुके हैं। अपना घर से दिए कि दिल्ली की जनता की गाड़ी कमाई दिया, तो फिर गड्ढा कैसे भराएगा?
जल विभाग को लेकर भी कुछ बातें आई थी कि पहले वो प्रॉफिटेबल था और पिछले पाँच साल में उस पर उधार हो गया है।
arvind kejriwal के जल विभाग का चेयरमैन बनने के पहले 600 करोड़ रुपया फायदे में होता था जल बोर्ड, अब एक सौ अड़सठ करोड़ रुपया घाटे में है। विनाश कर दिया इन्होंने। अब कहीं अगर गटर का पानी और पाइप, पीने वाला पाइप का पानी टूट के पानी मिक्स हो रहा है तो उसको ठीक करने का बजट ही नहीं है। जल बोर्ड के कर्मचारी को पैसा देने के लिए पैसे नहीं है। वैसे ही उस, उस सब भी चुनाव में फार्म भरे arvind kejriwal के खिलाफ।
पत्रिका के पाठकों और दर्शकों को क्या कुछ आप संदेश देना चाहेंगे?
पत्रिका डॉट कॉम के सभी दर्शकों को और पाठकों को मनोज तिवारी का बहुत प्यार भरा मेरा आग्रह है आप सबसे कि दिल्ली में एक पाँच साल के लिए बीजेपी को ला करके एक टेस्ट किया जाए। तीनों इंजन एक दिशा में चले, केंद्र, राज्य और निगम। जब तीनों इंजन एक दिशा में चलेगी तभी सर्वश्रेष्ठ दिल्ली बनेगी। मौका है, पाँच साल के लिए केंद्र सरकार बन चुकी है, अगले ढाई साल अभी एमसीडी रहेगी, इसी में दिल्ली सरकार को आने दीजिए। ढाई साल में दूध का दूध पानी का हो, पानी हो जाएगा, वरना आप फिर जो सजा देना होगा दे लीजिएगा। और अगर आप यहाँ नहीं रहते हैं तो आप दिल्ली में चार पांच आदमी को फ़ोन करिए, भैया मनोज तिवारी का फ़ोन आया था, प्लीज़ हेल्प। हम बड़े ही विनम्र भाव से पाँच साल के लिए दिल्ली में बीजेपी सरकार चाहते हैं, देश में मोदी, दिल्ली में भाजपा, तभी बनेगी बात, दिल्ली चले मोदी के साथ।
तो ये थे भाजपा, दिल्ली के भाजपा अध्यक्ष मनोज तिवारी। अपने अगले एपिसोड में हम किसी और हस्ती के साथ पेश होंगे। नमस्कार।